नमस्ते फ्रेंड्स, आज मैं आपके साथ क्विक वाली इडली, सूजी की इडली की रेसिपी शेयर करूंगी और इसे मैंने बहुत ही क्विक और झटपट बना के तैयार किया और इसे देख के आपको कहीं से कहीं तक पता नहीं चलेगा कि ये Instant idli है। और यहाँ पे मैं आपके साथ Instant sambhar की भी रेसिपी शेयर करूँगी। तो चलिए रेसिपी स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पे हमने तो 1 कप tuvar dal ली थी, उसे मैंने अच्छे से वॉश करके इसे भिगो के रख दिया। इसे हमें आधे घंटे के लिए भिगो के रखना है ताकि ये हम क्विक सांभर बना रहे हैं तो ये अच्छे से बॉईल हो जाए और हमारा क्विक वाला सांभर बन के तैयार हो जाए। तो देखिए यहाँ पे मैंने गैस की फ्लेम को चालू कर दिया और सांभर को हम कुकर में बना के तैयार करेंगे। और कुकर में हम 2 टेबलस्पून जितना ऑयल ऐड करेंगे और ऑयल गर्म होने पर आधी टीस्पून हम राई, चुटकी भर हींग और एक आधी टीस्पून जितनी हम मेथी दाना ऐड करेंगे, एक तेज़पत्ता, 2 लाल मिर्च। और जब सारी चीज़ें क्रैकल हो जाए उसके बाद में हम इसमें फ्रेश कड़ी पत्ता ऐड करेंगे। और कड़ी पत्ता के बाद हम इसमें हरी मिर्च 2 काट के तीखी वाली हरी मिर्च ऐड करेंगे। अब सबको अच्छे से मिला लेंगे और बाद में हम इसमें लंबी लंबी कटी हुई एक प्याज को ऐड कर देंगे और सबको अच्छे से मिक्स करके इसे 1 मिनट के लिए सोते कर लेंगे। और जब प्याज का कलर चेंज हो जाए उसके बाद में हम इसमें आधी टीस्पून जितना अदरक ऐड करेंगे। और अदरक को हम पहले ऐड करेंगे तो वो नीचे चिपक जाएगा, इसलिए हम अदरक को बाद में ही ऐड करेंगे। और बाद में हम 2 कटे हुए टमाटर को ऐड करेंगे। अब हम स्वाद अनुसार इसमें नमक ऐड कर देंगे। अब हम सारे मसाले ऐड कर देंगे। यहाँ पे आधी टीस्पून haldi powder, आधी टीस्पून लाल मिर्च पाउडर और 1 टीस्पून जितना धनिया पाउडर ऐड करेंगे और 2 टीस्पून जितना हम सांभर मसाला ऐड करेंगे। अब सबको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और मिक्स करने के बाद अब सब्जियां हम इसमें ऐड कर देते हैं। यहाँ पे सब्जियों में मैंने आलू, गाजर और फ्रेंच बीन्स और डमस्टिक ली है। तो आप अपने हिसाब से अपनी मनपसंद सब्जी को ऐड कर सकते हैं। तो सब सब्जियों को हम मिक्स में ऐड कर देंगे और अच्छे से इसे मिला लेंगे। और सब्जियों को हमें ज़्यादा पकाना या गलाना नहीं है, सिर्फ हमें इसमें जब मसाले का फ्लेवर आ जाए तब तक हम इसे 2-3 मिनट के लिए इसे रोस्ट कर लेंगे। और 2 मिनट बाद हम इसमें दाल को ऐड कर देंगे और दाल का सारा पानी हमें निकाल देना है।
तो देखिए हमारी दाल अच्छे से भीग गई है। भीगी हुई दाल से हमारा सांभर बहुत ही अच्छा बनता है और हमारी दाल बहुत ही जल्दी पक जाती है। अब हम इसमें वो यहाँ पे मैंने केरी को सुखा के रखा था उसे ऐड कर देंगे। अगर आपके पास ये नहीं है तो आप थोड़ी सी इमली ऐड कर सकते हो और ऊपर से हम थोड़ा सा गुड़ ऐड करेंगे। आप अपने टेस्ट के हिसाब से गुड़ को ऐड कर सकते हो। यहाँ पे मैंने एक टीस्पून जितना गुड़ ऐड किया। अब हम सबको अच्छे से मिक्स कर लेंगे और ये बहुत ही टेस्टी खट्टा मटा मीठा सांभर बन के तैयार होता है। तो आप इस रेसिपी को ज़रूर फॉलो करना, आपका सांभर बहुत ही अच्छा बनेगा। तो देखिए यहाँ पे मैंने सबको अच्छे से मिक्स कर लिया। अब हम इसमें पानी ऐड कर देते हैं। यहाँ पे मैंने आधा लीटर जितना पानी ऐड किया है। यहाँ पे एक कप दाल के लिए आधा लीटर पानी ऐड करना है। ये परफेक्ट सांभर बनके तैयार होगा। अगर आप गाढ़ा सांभर खाना चाहते हो तो थोड़ा कम पानी ऐड कर सकते हो और पतला खाना चाहते हो तो थोड़ा ज़्यादा ऐड कर सकते हो। अब हम कुकर की लीड लगा के इसकी दो से तीन विसल आने तक हम इसे पका लेंगे। फ्रेंड्स, आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आए तो इसे लाइक और शेयर करना ना भूलें और मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लेना और बेल आइकन को भी प्रेस कर देना ताकि मेरी हर एक वीडियो की notification आपको मिल जाए। तो देखिए यहाँ पे हमारा सांभर बनके रेडी है। तो जब ये इसका प्रेशर डाउन हो जाए उसके बाद में हम लीड हटा के इसे चेक कर लेंगे। तो देखिए यहाँ पे गैस की फ्लेम बंद ही है और हमारा प्रेशर भी डाउन हो गया था। अब हम देख देखिए हमारा बहुत ही टेस्टी और क्विक वाला सांभर बन के रेडी है। थोड़ी देर इसे घुमाने के बाद ये बहुत ही अच्छा और टेस्टी बन जाएगा और इसे थोड़ी देर रखने के बाद ये बहुत ही गाढ़ा हो जाता है। तो देखिए ये परफेक्ट कंसिस्टेंसी का सांभर बन के तैयार हुआ है। तो अब हम इसे साइड में रख देते हैं और इडली की तैयारी करते हैं। तो इडली बनाने के लिए हमें यहाँ पे दो कप सूजी लेनी है। आप जितनी भी इडली बनाना चाहते हो उस हिसाब से यहाँ पे सूजी ऐड कर सकते हो। यहाँ पे जितनी सूजी ली है उससे आधा दही और दही से वन फोर्थ कप यहाँ पे हमें ऑयल ऐड करना है और Swad anusar namak ऐड करना है। यहाँ पे मैंने दो कप सूजी, एक कप दही और one fourth cup oil add किया और Swad anusar namak। अब जितना ज़रूरत लगे उस हिसाब से पानी ऐड करते जाएंगे और इसका बहुत ही रनी वाला घोल बना के तैयार कर लेंगे। हमें इसका बहुत ही ज़्यादा पतला घोल नहीं बनाना है क्योंकि हम सूजी की इडली बना के तैयार कर रहे हैं तो हमें बहुत ज़्यादा पतला इसका घोल नहीं बनाना है। तो हमारा बैटर इतना होना चाहिए कि ये चम्मच से गिराने से ये थोड़ा अच्छे से गिर जाए। अब हम इसमें जितनी ज़रूरत है उस हिसाब से पानी ऐड करके इसे मिक्स कर लेंगे। तो देखिए ऐसे चम्मच से गिराने से ये आसानी से गिरे, ऐसा घोल हमें बना के तैयार करना है।
अब हम इसे ढक के 15 से 20 मिनट के लिए रख देंगे और 15-20 मिनट बाद चेक कर लेंगे। देखिए थोड़ा गाढ़ा हो गया है, सूजी हमारी फूल के अच्छे से रेडी हो गई। अब तो हम थोड़ा सा एक दो टेबलस्पून जितना पानी ऐड कर देंगे ताकि हमारा घोल की कंसिस्टेंसी अच्छी हो जाए। अब हम एक इडली स्टैंड लेंगे और उसमें ऑयल लगा के ग्रीस कर लेंगे। और अब हम इसमें इनो ऐड करेंगे। पहले हमें इनो ऐड नहीं करना है, जब हमें इसे स्टीम करने के लिए रखना है तभी हम इसमें इनो ऐड करेंगे। अगर आपके पास इनो नहीं है तो आप एक टे आधी टीस्पून जितना बेकिंग सोडा, खाने का सोडा ऐड कर सकते हो और ऊपर से एक टेबलस्पून जितना पानी ऐड करके इनो को एक्टिवेट कर लेंगे और इडली के घोल में इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब हम इडली स्टैंड में बैटर को ऐड कर देंगे और एक एक चम्मच भर के हमें बैटर को ऐड करना है और थोड़ा सा हमें स्पेस रखनी है, बहुत ज़्यादा हमें इसमें ऐड नहीं करना क्योंकि ये फूल के और बड़ा हो जाता है, इसलिए हम थोड़ा कम कम ही ऐड करेंगे। तो देखिए यहाँ पे मैंने सारा इडली स्टैंड में लगा दिया है। अब हम यहाँ पे देखिए मैंने पानी को बॉईल होने के लिए रख दिया था, तो इडली स्टैंड में अब हम इसमें इडली को रख देते हैं और इसे हमें 10 से 15 मिनट कम से कम इसे बॉईल करना है और हमें मीडियम टू हाई हीट पे इसे बॉईल करना है। और जब हम 15 से 20 मिनट हो जाएगी तो गैस की फ्लेम को बंद करके हम पहले चेक कर लेंगे। तो देखिए यहाँ पे नाइफ़ डाल के हम चेक करेंगे, अगर नाइफ़ हमारा साफ़ आ रहा है इसका मतलब कि हमारी इडली बन के रेडी है। तो अब हम इडली को निकाल लेते हैं। अब इसे हम डीमोल्ड कर लेते हैं। सारी इडली को हमें डीमोल्ड कर लेना है और इसे थोड़ा सा ठंडा होने के बाद डीमोल्ड करना है। अगर आप तुरंत करोगे तो ये नीचे से चिपक जाएगी, इसलिए हमें एक आध दो मिनट इसे रेस्ट करना है। तो देखिए कितनी जालीदार और टेस्टी हमारी इडली बनके तैयार हुई है। देखिए एकदम एक परफेक्ट इडली बनके तैयार हुई है। देखिए इसमें कितनी जाली आई है पीछे से। ये बहुत ही टेस्टी और क्विक इडली बनके तैयार होती है। तो चलिए अब हम सर्विंग प्लेट में इसे निकाल लेते। ये रेसिपी बहुत ही क्विक और टेस्टी बनके तैयार होती है और ठंडी के टाइम में गर्मा गर्म idli sambhar मिल जाए तो क्या बात है। तो देखिए यहाँ पे हम सांभर में एक इडली को डिप कर देते हैं। तो देखिए हमारा थोड़ी देर के बाद सांभर एकदम परफेक्ट बन गया है। तो आप इसे ज़रूर बना के ट्राई करना और अपने एक्सपीरियंस मेरे साथ ज़रूर शेयर करना। तो चलिए मिलते हैं अगली रेसिपी के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।